भारती समान्ता पार्टी ने उत्तर प्रदेश के कार कार्णिंग घोशित की। अयोद्या से मनुनित किये गए। अवस्ति जी ने बताया कि भारती समान्ता पार्टी की उत्तर प्रदेश में पुरानी कार कार्णि भंग कर दी गई। उत्तर प्रदेश से भारती समान्ता पार्टी ने सी राजकुमार त्रवेदी को प्रदेश अध्यक्ष नुक्त किया है। राजकुमार त्रवेदी और कानपूर महानगर से स्री गोपाल त्रवेदी को जिलाध्यक्ष मनोनीत किया गया है। पार्टी उत्तर प्रदेश में बहुत जल्द ही अपनी कारकारणी की आगे गोशना करेगी। प्रदेश की कारकारणी पूर में भंक कर दी गई थी। यह नई कारकारणी उसी को पिस्तार देते हुए क्योंकि लोकसभा चुनाओ 2024 में आ रहे हैं। 2024 की तयारी अभी से मान दी जाए और भारती शमानता पार्टी पूरे उत्तर प्रदेश की 80 सीटों पर अपने प्रत्यासी उतारी में। इस पार्टी का कि आज तक 75 सालों से जो देश की राजनी चली आ रही है। उससे बिल्कुल अलग हटकर काम करना चाहती है। यह नहीं है। काम करके दिखाएगी। और यह प्रणाव आप सभी लोहों के सामने बहुत जल्द ही आ जाए। जंदी निकाय चुनाव हमारे यह पहली बार हो रहा है। रहा शदना खाली पड़ा। जुनाव इतना लेठ हो रहा सतय का लकाल समाप्त हो चुके हैं। और 6 महीने चुनाव लेठ होने का कोई कारण नहीं. केवन और अक्षड के उसमें हमारी उत्तर प्रदेश सरकार ने चुनाओ का इंसिल कर दिए किन किन राटी समानता पार्टी उत्तर प्रदेश राजस्थान मर्द प्रदेश महाराष्ट जारखन विहार और पंजाब ये नौ राज्यों में काम कर रहे हैं कि वारत की जंता का भविष्ष भारती शमानता पार्टी में ही सुरखषित है हम नेता जी सुवाज चन्बोस के आदर्थों पर चलने वाले भारती शमानता पार्टी के लोग हैं वह बाचन्बोस ने Chief और सासक अंग्रेज हो कि भारत से बाहर पिया था और भार्ति समानता पार्टी इस भारत में गद्दारों को भारत से बाहर लेकाने आ रहे हैं